नमस्कार दोस्तों मैं रभी साख को और आपका स्वागत है आपके प्रेशनल साख के रभी बहुत मैं तो दोस्तों अभी चल रहा है बिग बॉस ओटिटी थिरी जहां पर बहुत ही मज़ा आ रहा है क्योंकि जो सिवानी जब तक रही तब तक मज़ा आता रहेगा तो जबर जब तक सिवानी है जिस दिन भाहर हुई उस दिन सुमें मज़ा खतम इसलिए इनज्वाइ सिर्फ सिवानी करती है तो दोस्तों अभी पाइल मलक जी के बारे हम बात करें पायल मलक भार आने के बाद अंदर क्यों गई थी ऐसा क्या जरूरी काम पढ़ गया उनको अंदर ज किसनी नहीं है वो है टीवी तो टीवी दुनिया भर देखती है यूटीटुब ज्यारा लोग नहीं DEEKते हैं तो दोस्तो इसी लिए शिर्फ सिवाने के लिए और सिर्फ विसाल के लिए गहीं थी, तो अभी हम सिवानी के लिए जो वीडियो थी में बना दी, वो देख लीजिएगा, और नहीं तो मैं यहां इंडी स्क्रीम देदीगा, यहां से देख लीजिएगा, अभी करते हैं विसाल की बात, विसाल ने सिर्फ क्या बोला था, विसाल बोला भावी बहुत सु कुछ भी बोल दो, हमारे हां ऐसा सिस्टम नहीं है कि एकदम टोचर ही करने लग जाओ, तो इसी यही चीज भावी अच्छी लगती है, तो इसका मतलब यह तो नहीं उसको उसने हत्या लिया, रख लिया अपने पास, या कोई गाली गलोच कर दिया, अच्छी लगती है, अच्छा बोला, चलो आपको अगर गलत लग गया है, और दोस्तो इसने क्या बोला था, और यह पाइल मलक जी क्या बोला था, विसाल ने कटारिया से क्या बोला था, यह तो दोस्तो आप लोगों ने सुन लिया होगा, सिर्फ यह चीज का मुद्धा बनाया जा रहा है भॉस में दिख रहे हैं कौन रियल में अच्छा है और कौन रियल में अच्छा है, दोनों चीजों में बिग बॉस में सारा दिखाया जा रहा है, तो दिहान से देखिएगा, बिग बॉस ओटिटी थिरी, जिए सने में जन्व डाउनलोड ने क्या, डाउनलोड कर लो, 29 इकत है, या पिर ये बिसाल, ये बोल देता, भाबी बेकार है, अच्छी नहीं लगती है, तो अच्छा लगता, उसने अच्छी बोल दी, सुन्दर बोल दी, सुन्दर को सुन्दर बोला जाएगा, अच्छा को अच्छा बोला जाएगा, ये आपका मकसद ये है, कि हमारी दे अगर आपका कोई सवाल है तो दोस्तों कमेंट करें और उसका भी जवाब में दूँगा एलिए दोस्तों मिलते हैं तब तक भी नमवद्दा जै सबर हो जै बीम जै भारत